हेलो स्टूडेंट, आज आपका टॉपिक है हिस्ट्री ऑफ Furniture। आपको मीनिंग, डेफिनेशन, इंट्रो और इम्पोर्टेंस पहले बता दी थी Furniture की, अब है हिस्ट्री। इसमें आपको ये बताएँगे कि पहले जो Furniture होते थे वो कैसे नक्काशी के और डिज़ाइन के होते थे। फर्स्ट है आपका प्राचीन डिज़ाइन। फिफ्टीन सेंचुरी में Furniture के डिज़ाइन, विचार, नमूने प्राचीन ग्रीक और रोमन इजिप्त के लोगों की देन, देन है। यद्यपि उस समय के बहुत कुछ, थोड़े Furniture अब भी अस्तित्व में है, किंतु कलाकार और साहित्यों से हमें मालूम पड़ता है कि वे कुछ स्वरूपों का उपयोग करते थे, जैसे कांच, टेबल, चेस्ट और स्टूल। प्राचीन समय में Furniture बहुत पवित्रता के लिए होते थे। यह सुंदर लकड़ी, संगमरमर और कांसे के बने होते थे। ये इनमें की गई सजावट, नक्काशी, पेंटिंग, चिप्स द्वारा और आंतरिक डिजाइन होते थे। प्राचीन जो डिजाइन होते थे वो कैसे होते थे, जो विचार और नमूनों के थ्रू ग्रीक और इजिप्त के जो लोगों की देन थी। उस समय भी के जो Furniture है अब भी हमारे अस्तित्व में है, बट हमें कुछ कलाकार और साहित्य से पत-, मालूम पड़ा है कि ये कुछ स्वरूप, मतलब कुछ ही, अ, मटेरियल यूज करते थे जो जिसे ये Furniture में यूज करते थे। Furniture जो यूज था उनका कांच की टेबल, चेस्ट और स्टूल। आ, ये पवित्र लकड़ियों के इसलिए बनाते थे क्योंकि पहले विचार किया जाता था, है ना, लकड़ी संगमरमर की और कांसे के बने होते थे। उस पर क्या करते थे, सजावट के लिए नक्काशी के थ्रू पेंटिंग करते थे, चिप्सिया और या आंतरिक डिजाइन होते तो बहुत बारीक बारीक डिजाइन यूज करते थे। फिर है विदेशों में फर्नी-, विदे-, विदेशों में Furniture का इतिहास। इसमें क्या है, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में इटली, यूरोप और अमेरिका, ये तीन विशिष्ट वि-, शैलियां विकसित हुई थी। ये जो इस प्रकार हैं। फर्स्ट है रेनेसां शैलियां। रेनेसां शैली में क्या होता था, ये इटली में चार सौ, चौदह सौ, अठारह सौ शताब्दी के मध्य विकसित हुई थी। चौदह सौ से अट्ठ-, अठारह सौ की शताब्दी के बीच ये विकसित हुई थी, जो क्लासिकल Furniture है। यह आकार में बड़े समझौते होते थे, जिसमें बड़ी रेखाओं का, इसमें खड़ी रेखाओं का यूज किया जाता था। इस Furniture में चित्र, मानव एवं पशु की कलाकृति वास्तुकारी द्वारा बनाई जाती थी। साथ ही नक्काशी भी की जाती थी और इसमें जो लकड़ी यूज होती थी वो ओक की और अखरोट की लकड़ी बना की होती थी। जो इसके ये Furniture होते थे ये सुनहरे ब्लू रंग के होते थे। जो रिसेंट शैली है ये इटली की थी। कब होती थी ये, चौदह सौ से अठारह सौ के, ठीक है ना। और ये क्या बड़े आकार के होते थे और खड़ी रेखाओं में यूज किया जाता था। और इसमें जो चित्र होते थे आपको, आपको बताया है अभी मैंने, वो मानव और पशु की कलाकृति के द्वारा यूज़ करते थे। सेकंड है आपकी बोरक शैली। यह शैली भी इटली में 1550 से 1750 शताब्दी के मध्य विकसित हुई। इसकी विशेषता काफ़ी कुछ रिनेंस Furniture के समान ही थी। मतलब बोरिक शैली, रिनेसेंस शैली, ये दोनों एक दूसरे जैसी समान होती है। थर्ड है आपकी रोको शैली। यह फ्रांस में 1715 से लेकर से 1775 शताब्दी के मध्य विकसित हुई। यह Furniture छोटे असमजात सममितीय वाले थे, जिसमें इनमें खड़ी रेखाओं का यूज़ तो होता था, किंतु कोणों का उपयोग नहीं होता था। यह अखरोट, मोहगनी, रोजवुड लकड़ी के बनाए जाते थे। इनमें प्रकृति चित्र बनाए जाते थे एवं कोमल हल्के रंगों का उपयोग किया जाता था। यह Furniture अनौपचारिक होते थे, जो विलासिता, आराम, मित्रतापूर्ण एवं वास्तुकला का भाव प्रदर्शित करते थे। रिको से रिकोको शैली क्या होती है ये आपको पता है ना, 1715 से लेके 1775 के बीच की होती है। ये छोट जो ये Furniture होंगे इसके छोटे होंगे समझाते हुए, इनमें भी खड़ी रेखाओं का यूज़ किया जाता है, बट कोणों का उपयोग नहीं किया जाता। और यह जो इसमें Furniture में यूज़ होती है वुड, वो अखरोट, मोहगनी और रोजवुड की लकड़ी के बने होते थे, ठीक है ना। और जो इसमें नक्काशी होती थी वो प्राकृतिक चित्र द्वारा होते थे। थर्ड है, फोर्थ है आपकी नियो क्लासिकल शैली। यह भी फ्रांस में 1775 से 1800 शताब्दी के में विकसित हुई थी। जो इसमें Furniture है वह समझाती है खड़ी रेखा वाले अंडाकार, पैर सीधे, चित्रकारी किए हुए मोह एवं मोहगनी एवं साटिन वुड के बने होते थे। इनकी जो गद्दे में सिल्क एवं सूती के तंतु का उपयोग लाया जाता था एवं नाजुक रंगों का उपयोग किया जाता था। यह प्रतिष्ठा, नाजुकता एवं आराम का भाव प्रदर्शित करते। जो नियोनो क्लासिकल शैली है ये क्या करती है, ये प्रतिष्ठा, नाजुकता, आराम का भाव प्रदर्शित करती है, आराम का, ठीक है ना। और ये क्या करती है, ये सम, सममित है ना, खड़ी रेखाओं में अंडाकार, सीधे चित्रकारी किए हुए मोहगनी इन साटिन वुड के बने होते थे। ये आप याद रखना। फिर है आपकी भारत में Furniture का इतिहास। कई युगों में प्राचीन भारत में जो हमारा पहले भारत युग, हमारे युगों थे, वो साहित्यों में Furniture शब्द का संदर्भ किया गया था। Furniture की को प्रदर्शित करने के करने वाले सामान्य जो भारतीय शब्द होते थे, पाली में सैंसा और संस्कृति में संन्यासा था। प्रारंभिक वैदिक काल में हम प्राचीन प्रारंभिक वैदिक काल में हम Furniture के बारे में संदर्भ पाते हैं। प्रियंका, अंसादनी, प्रोस्था, तल्पा, ब्रह्म, सयाना, उपवासना आदि जो शब्द हैं वे वैदिक भारत में Furniture के बारे में उपयोग किया जाता है। जो ये नाम है ये अलग अलग Furniture के होते थे। जो जैसे ब्राह्मण में जो Furniture यूज होता था पहले टाइम में प्राचीन में, तो वो क्या करते, पत्थर को काट कर उसका वो बनाते थे शीट और फिर उस पर पत्थर के थ्रू ही नक्काशी करते थे। ऐसे हमारे प्राचीन Furniture होते थे। आपको बताया ये Furniture जो है इसमें सब में डिफरेंसेस है, है ना। आपको पता है जो मैंने फर्स्ट वाला बताया उसमें क्या है, वो इसमें ग्रीन और रोमन के विचार लोगों की देन से किया जाता था, ठीक है ना। जो विदेशी होते थे वे फोर्थ हैं। फर्स्ट वाले में क्या है, ये चौदह से अट्ठारह सौ के बीच थी और बोरिक में पंद्रह सौ पचास से लेके सत्रह सौ पचास, फेनियोनी क्लासिक में ऐसे ये अलग अलग तरीके के बनाए जाते।